Hello everyone, welcome और welcome back. तो United Nations जनरल असेंबली में Russia ने एक डिमांड रखी फॉर secret ballot, लेकिन उसमें India ने Russia के अगेंस्ट वोट कर दिया, यानी कि India ने रिजेक्ट कर दी Russia की डिमांड। जो चार एरियाज यूक्रेन के Russia ने एनेक्स करे हैं उनके अगेंस्ट जो वोटिंग होनी थी ये वो नहीं है, मैं ये क्लियर कर दूं। तो फिर ये पूरा मामला क्या है और India ने जैसे Russia के अगेंस्ट वोट करा है तो क्या इससे India और Russia के रिलेशंस खराब हो सकते हैं, हम ये सब कुछ डिस्कस करेंगे। So without further ado let's get started. Actual में जो वोटिंग्स होनी थी ना वो उन चार रीजन्स के लिए ही होनी थी जो एनेक्स करे हैं Russia ने यूक्रेन के। बट क्या हुआ, स्टार्टिंग में ही Russia ने एक डिमांड रख दी कि ठीक है आप वोटिंग तो करा रहे हो, लेकिन हम, हम ये चाहते हैं कि ये वोटिंग्स, अ, दुनिया को ना पता चले कि कितने लोगों ने Russia का सपोर्ट करा है और कितने लोगों ने यूक्रेन को, क्योंकि Russia को कहीं ना कहीं पता था कि 193 मेंबर्स है and there is no way कि ये जो वोटिंग्स होनी थी ये Russia के फेवर में जाती। तो इसलिए Russia ने डिमांड रख दी कि भाई ठीक है आप वोटिंग करा लो और देखा जाएगा जो भी रिजल्ट रहेगा, लेकिन secret ballot की हम डिमांड रखते हैं कि दुनिया को पता ना चले वोटिंग्स में एक्चुअल में हुआ क्या है। अब उसके बाद अल्बेनिया ने क्या किया, अल्बेनिया एक देश है जो कि नाटो का मेंबर भी है। Russia के इस स्टेटमेंट के बाद अल्बेनिया ने बोला कि हम UNGA की जो वो वोटिंग्स होनी थी यूक्रेन के एरियाज जो एनेक्स करे हैं उनके लिए, वो बाद में कराएंगे, पहली वोटिंग हम यही कराते हैं कि कितनी कंट्रीज Russia की इस डिमांड को सपोर्ट करती हैं, ठीक है, कि भाई secret ballot होना चाहिए और दुनिया को नहीं पता चलेगी। फिर वो वोटिंग्स नहीं हुई, ये वोटिंग्स हुई कि Russia की ये डिमांड मानी जाए या नहीं। तो अपेरेंटली Russia की ये डिमांड भी रिजेक्ट हो गई, क्योंकि जो 107 मेंबर थे un के, UNGA के, उन्होंने Russia के अगेंस्ट वोट डाला इस डिमांड पे, और उनमें से एक India भी था। India ने भी यहाँ पे, अ, Russia के खिलाफ वोट डाली। अब देखो यहाँ पे मैं आपको India की फॉरेन पॉलिसी, जयशंकर जी की जो जियोपॉलिटिक्स है उसके बारे में थोड़ा सा आइडिया देती हूँ जितना मुझे पता है, ये मेरा परसेप्शन है, ठीक है। आप अगर शुरुआत से देखें जब से यूक्रेन Russia का कॉन्फ्लिक्ट शुरू हुआ है, एक बार पहले भी UNSC में India ने Russia के अगेंस्ट वोट करा था, जब Russia ने यूक्रेन के अगेंस्ट प्रपोजल लेके आया था Russia, ये बोलते हुए कि जो यूक्रेन रिमोटली अ, अटेंड कर रहा है मीटिंग्स को UNSC की, उससे यूक्रेन को हटाया जाए, यानी कि यूक्रेन को बोला जाए कि आप फिजिकली ही प्रेजेंट होगे तभी आप मीटिंग्स अटेंड कर सकते हो। ये प्रपोजल Russia लेके आया, लेकिन इसके खिलाफ भी India ने, अ, वोट कर दिया Russia के खिलाफ। फिर एक बारी नरेंद्र मोदी जी ने पुतिन को बोला कि this is not an era of war, और उसको वेस्टर्न नेशंस ने किसी और तरीके से ही पोर्ट्रे करा कि धमकाया पुतिन को मोदी जी ने, ये वो अप्लोज भी करा, ठीक है, वो हुआ था। और अब ये सिर्फ तीसरी बार है कि यूक्रेन Russia कॉन्फ्लिक्ट पर जो India है वो Russia के अगेंस्ट जा रहा है बेसिकली। आप देखो, सुनो, अगर ये मेन वोट्स होती तो मैं 90% बोल सकती हूँ, अगर ये वोट्स होती annexation of the four regions के खिलाफ, तो Russia जो India है वो एब्सटेन कर जाता और Russia के खिलाफ वोट नहीं करता, क्योंकि Russia के साथ जो हमारे रिलेशंस है ना वो बेहद अच्छे हैं। दूसरा, हमें वेस्ट के, देखो जियोपॉलिटिक्स में होता है ऐसा, हमें वेस्ट के साथ भी रिलेशंस अपने खराब तो करने नहीं है, तो इसलिए हम क्या करते हैं, जिस हमारे डिसीजन से Russia को ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा हम वहाँ उनके खिलाफ वोट कर देते हैं, जबकि जहाँ बेशक बेहद फर्क पड़ना है और संबंध खराब हो सकते हैं वहाँ हम एब्सटेन कर जाते हैं। अभी तक की मैंने जितनी भी जियोपॉलिटिक्स देखी है बाय जयशंकर जी, तो मुझे अभी तक यही समझ में आया कि यही हो रहा है जब से यूक्रेन Russia वॉर शुरू हुई है। और वर्थ अप्रिशिएटिंग है कि कितने अच्छे से वो टैकल करते हैं जियोपॉलिटिक्स को, अपनी फॉरेन पॉलिसीज को। एंड अगेन ये प्रिडिक्ट करना कि UNGA की नेक्स्ट voting में जब annexation ऑफ फोर रीजन्स वाली voting होगी, उसमें India का स्टेप क्या रहेगा। Of course most probably India abstain करेगा voting करने से। अच्छा, ये होने के बाद Russia ने फिर से अपील करी, फिर से जो वोट्स आई वो Russia के अगेंस्ट ही आई। फिर Russia ने UNGA में बोला कि प्लीज़ आपका जो डिसीजन है उसको रिथिंक करो, हम अडॉप्ट कर सकते हैं जो secret ballot वाला ऑप्शन है। लेकिन जनरल असेंबली ने डिसाइड करा कि इस चीज़ को हम रिकंसिडर नहीं करेंगे क्योंकि 104 नेशंस ने ऑलरेडी वोट कर दिया है अगेंस्ट Russia. सिर्फ 16 नेशंस ऐसे थे जिन्होंने Russia के फेवर में वोट करा है, बाकी 34 ने एब्सटेन कर दिया था। फिर Russia ने, Russia के जो परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव है वैसिली नेबेंजिया, उन्होंने यूएन मेंबरशिप को भी ये बोला कि हमने देखा है आज एक आउटरेजियस फ्रॉड हुआ है UNGA में, सबने विटनेस करा है उस चीज़ को। और उसमें अनफॉर्चुनेट बात यह है कि जो प्रेसिडेंट है जनरल असेंबली के, उन्होंने भी एक की रोल निभाया है। तो बेसिकली इन्होंने अक्यूज करा है जनरल असेंबली के प्रेसिडेंट को भी। क्यों करा है अक्यूज? क्योंकि Russia का ये कहना है कि हमारी इंडिकेटर लाइट जो सीट पर होती है वो ऑन थी, मतलब हम अपना स्टेटमेंट बोलना चाहते थे लेकिन हमें मौका नहीं दिया गया दोबारा। दूसरा, हमारी जो स्टेटमेंट थी उसको भी डिस्टोर्टेड करा गया। और अब क्या मतलब यूएन में हम अपना आइडियाज, अपने ओपिनियन फ्रीली एक्सप्रेस भी नहीं कर सकते, हमसे वो राइट्स भी छीन लिया आपने। और Russia ने ये भी बोला कि ये पहली बार है कि ऐसा कोई manipulation United Nation General Assembly में हुआ है। और ऐसे सर्कमस्टेंसेस में तो लोग यही सोचेंगे, नेशंस यही सोचेंगे, तो इससे अच्छा तो वोट ही ना करते। तो ये सब एक्यूजेशंस बेसिकली लगाए गए हैं UNGA पर भी Russia के द्वारा। अगर हम इस रेजोल्यूशन की थोड़े सी हिस्ट्री में जाए, ये रेजोल्यूशन सबसे पहले पास हुआ था UNSC में, मतलब जो चार एरियाज एनेक्स करे हैं यूक्रेन के Russia ने, वो जो रेजोल्यूशन है वो UNSC में पास करा गया था, जिसमें 15 नेशन मेंबर्स होते हैं, पाँच परमानेंट और दस नॉन परमानेंट। उसमें क्या हुआ, Russia ने अपनी वीटो पावर को यूज कर दिया और वो रेजोल्यूशन वहां पे पास नहीं हो पाया। और वहां पे India ने एब्सटेन कर लिया था। अगेन जैसा कि मैंने बोला, India काफ़ी अच्छी अभी अपनी फॉरेन पॉलिसी चला रहा है, अपने रिलेशंस को देख रहा है, तो उस टाइम पे भी India ने एब्सटेन कर दिया था।
और Russia के पास उस टाइम पावर भी थी being a permanent member of UNSC, तो Russia खुद भी उस चीज़ को झेल लेता, कर लेता। तो Russia ने अपना वीटो चलाया और वहाँ पे वो चीज़ पास नहीं हो पाई। India के साथ साथ इवन ब्राज़ील, China, गैबोन, इन्होंने भी एब्सटेन कर दिया था वहाँ वोट करने से। फिर क्या हुआ, जो यूएस एम्बेसडर हैं टू यूएन लिंडा थॉमस, उन्होंने बोला कि यहाँ पे तो आप वीटो यूज़ कर लोगे, यहाँ पे ये रेजोल्यूशन पास करने का कोई मतलब नहीं बैठता, इसलिए हम जनरल असेंबली में जाएंगे जहां हर कंट्री के पास एक वोट होती है, 193 मेंबर्स हैं, तो मेजोरिटी के हिसाब से हम डिसाइड करेंगे कि इस मुद्दे पे क्या करना है। फिर सेम डिमांड्स के साथ वो रेजोल्यूशन UNGA में पास करवाना था, लेकिन चूंकि Russia ने एक दूसरी डिमांड रख दी और उस वोटिंग की जगह जो Russia की डिमांड थी secret ballot की, उस पर वोटिंग हुई, इसलिए जो दूसरी annexation वाली वोटिंग है वो भी आने वाले टाइम में होगी। बाकी क्या होता है उसमें I keep you updated. And this was the news for you guys. I hope you loved it. If you did, please give it a thumbs up and subscribe to my channel. And I'll see you in the next video. Till then, stay happy, healthy and bye.